So welcome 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 everyone to another revision session, जिधर अपन रिवाइज करेंगे Ind as 37 के सारे कंसेप्ट्स, सारे क्वेश्चन एक ही बार में, वेरी क्विकली। तो देर किस बात की sir ji, let's start the revision in 3 2 1 and go. सबसे पहले Ind as 37 नाम क्या है? Provisions, contingent liabilities, contingent asset. तो पूरे इंडेक्स को अपन ने तीन पार्ट में बांट दिया था। पहला पार्ट था प्रोविजन, दूसरा पार्ट था कंटिजेंट लायबिलिटी, तीसरा पार्ट था कंटिजेंट असेट, ठीक है। बट वो सब डिस्कशन चालू करने के पहले एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन का आपने डिस्कशन किया था, वो था लायबिलिटी का डेफिनेशन। तीन पॉइंट ध्यान रखना। लायबिलिटी मतलब क्या? Present obligation arising out of past event which will result in outflow of resources. इसका मतलब क्या है? सबसे पहले प्रेजेंट ऑब्लिगेशन का मतलब क्या है कि इसको भरने के अलावा अपने पास और कोई रास्ता नहीं है, ठीक है। पास्ट इवेंट मतलब सपोज फॉर एग्जाम्पल क्रेडिटर्स है, क्रेडिटर्स में पास्ट इवेंट क्या होता है? क्रेडिट पे परचेज करोगे तब बनता है क्रेडिटर्स, तो पास्ट इवेंट वाज परचेज करना on credit. Outflow of resources, तो यहाँ आपको बाय डिफॉल्ट आप या तो पैसा देना पड़ेगा या भी जो भी आपने प्रॉमिस किया वो देना ही पड़ेगा, आउटफ्लो इज नेसेसरी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं लाइबिलिटी। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट वर्ड था ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन होते हैं दो प्रकार के, एक होता है लीगल ऑब्लिगेशन, एक होता है कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। याद है लीगल ऑब्लिगेशन मतलब क्या? Any obligation which is arise from contract या फिर लेजिस्लेशन या law. What is the meaning of constructive obligation? Constructive obligation आपको एग्जाम्पल याद है, सेक्रेटरी वाला एग्जाम्पल है ना, वो पांच साल तक देना है बोनस, तो छठे साल में उसके मन में आएगी ना एक्सपेक्टेशन कि बोनस मिलेगा, कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। इसका मतलब आपके पास्ट प्रैक्टिस पॉलिसी या स्पेसिफिक स्टेटमेंट ने सामने वाले के मन में क्या क्रिएट कर दिया, वैलिड एक्सपेक्टेशन, तो उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। इस ऑब्लिगेशन का भी लाइबिलिटी या प्रोविजन आपको क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। ये आपकी लाइबिलिटी की बातें होगी। उसके बाद हम बात करेंगे प्रोविजन की। अब प्रोविजन में क्या है? सबसे पहला पॉइंट है डेफिनेशन। प्रोविजन लाइबिलिटी में फर्क क्या है? प्रोविजन लाइबिलिटी में यह फर्क है कि लाइबिलिटी होती है एग्जैक्ट, कब भरना है कितना भरना है एग्जैक्टली पता होता है। प्रोविजन में देयर इज अनसर्टेनिटी, या तो टाइमिंग को लेकर अनसर्टेनिटी है या फिर अमाउंट को लेकर अनसर्टेनिटी है, मतलब कब भरना है या कितना भरना है एग्जैक्टली नहीं पता, तो उसको बोलते हैं प्रोविजन। तो प्रोविजन का रिकग्निशन में भी चार क्राइटेरिया है, present obligation, past event, outflow, but एक इंपॉर्टेंट चीज है वो है एस्टिमेट, रिलायबल एस्टिमेट लगता है इधर। उसके अलावा प्रोविजन के अंदर भी there should be a past event, पहला चीज। सेकंड चीज, if there is any amount which can be avoided by your future action, तो उसका आप प्रोविजन नहीं बनाते हो। जैसे इंस्पेक्शन की बात अगर मैं करूं, जो मेजर इंस्पेक्शन ओवरऑल वगैरह होता है, ये जो अमाउंट है इंस्पेक्शन का ये अवॉइडेबल होता है। क्यों? सपोज गवर्नमेंट बोलता है ना एवरी फाइव ईयर इंस्पेक्शन करो, ये अवॉइडेबल है। क्यों? आप एयरक्राफ्ट पहले बेच दोगे तो आपको नहीं इंकर करना पड़ेगा ना इंस्पेक्शन का खर्चा, तो इसका आप डे वन पे प्रोविजन नहीं बनाते हो। हाँ, Ind as 16 में इसके लिए अपन कंपोनेंट अकाउंटिंग फॉलो करते हैं, वो क्या होती है उसके लिए आप Ind as 16 रिफर करना जरूर से, ठीक है। उसके अलावा अगर कोई नया लॉ आने वाला है, याद है मोदी जी आके बोले नया लॉ लाएंगे, तो उस लॉ का ऑब्लिगेशन कब बुक करने का? जब लो, जब वो लॉ वर्चुअली सर्टन हो जाए, मतलब 95% ज्यादा चांस है कि वो लॉ आना ही वाला है करके, ठीक है, ध्यान रखना। ये था रिकग्निशन के बातें। फिर था मेजरमेंट। जब प्रोविजन को मेजर करोगे तो किस वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है? सबसे पहले बोलता है it should be the best estimate. तो प्रोविजन जब एस्टिमेट करोगे तो देखना पॉपुलेशन कितना आइटम्स का, अगर आइटम्स का पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है तो आप निकालोगे प्रोबेबिलिटी, जैसे मैंने यहाँ निकाल रखी है, इतना सेल किया, इसकी प्रोबेबिलिटी इतनी है, तो उस हिसाब से मैं निकालूंगा प्रोविजन का अमाउंट। लेकिन अगर there is a single outcome which is possible कि गंगा नदी क्लीन करनी है मेरे को, अब एक कॉन्ट्रैक्टर ने बोला ट्वेंटी थाउजेंड, एक ने बोला ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो जिसको मैं कॉन्ट्रैक्ट दूंगा उतना ही मेरा प्रोविजन और एक्सपेंस बुक करना है, तो इस केस में consider the most likely outcome. उसके अलावा क्या आपका प्रोविजन प्रेजेंट वैल्यू पे हो सकता है क्या? हाँ ना, हो सकता है, in case of decommissioning with the time value is material. तीसरा, क्या मैं एस्टिमेट करते समय प्रोविजन का अमाउंट निकालते समय रिस्क और अनसर्टेनिटीज को कंसिडर करूँ क्या? इसका एग्जांपल दो सर। याद है आईफोन 15 प्रो मैक्स टाइटेनियम में कलर फेड होने लग गया, हीटिंग इशू आने लग गया, तो वारंटी क्लेम बढ़ेंगे ना, तो इस रिस्क को, इस अनसर्टेनिटी को कंसिडर करे क्या? कर लो ना सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके अलावा फ्यूचर इवेंट, अगर ऐसा होने वाला है कि फ्यूचर में कुछ नया मशीन आएगा जिसकी वजह से मेरा डीकमीशनिंग का खर्चा विल रिड्यूस, तो अगर ऐसे मशीन का एविडेंस है तो ही आप कंसिडर करोगे, एविडेंस नहीं है तो इसको कंसिडर नहीं करोगे। आगे एक्सपेक्टेड डिस्पोजल ऑफ असेट, अगर आप कोई धंधा बंद करने वाले हो उसका खर्चा इतना है और धंधा बंद करने पे आप जो असेट बेचोगे उस पर गेन इतना है, तो ये गेन को इग्नोर करना, सिर्फ जो खर्चा इंकर होएगा उसी का प्रोविजन बनेगा, ध्यान रखना, ठीक है। ये था अपना मेजरमेंट ऑफ प्रोविजन। तो आपका डेफिनेशन हो गया, रिकग्निशन हो गया, मेजरमेंट हो गया। फिर आएगा आपका next point, use of provision. जब प्रोविजन क्रिएट करते हो तो एंट्री होती है एक्सपेंस टू प्रोविजन, जब प्रोविजन का पेमेंट करोगे तो एंट्री होगी प्रोविजन टू कैश बैंक। अच्छा, जिस पर्पस के लिए प्रोविजन क्रिएट हुआ अगर वो पर्पस अराइज नहीं हुआ तो प्रोविजन रिवर्स कर देना, बट इस प्रोविजन को आप किसी और खर्चे के अगेंस्ट एडजस्ट नहीं कर सकते। उसके अलावा चेंजेस इन प्रोविजन, बोलता है प्रोविजन के अमाउंट को एवरी ईयर एंड पे रिव्यू करना, बराबर, क्योंकि एस्टिमेट है तो इट कैन चेंज। उसके अलावा अगर ये एस्टिमेट एग्जैक्ट में कन्वर्ट हो गया तो आपका प्रोविजन लायबिलिटी बन जाएगा। उसके अलावा जहाँ प्रोविजन को आपने अनवाइंडिंग पे बुक, प्रोविजन को आपने प्रेजेंट वैल्यू पे बुक किया था वहाँ अनवाइंडिंग करना मत भूलना, ठीक है। उसके बाद था फ्यूचर ऑपरेटिंग लॉसेस। अगर मैंने आज धंधा शुरू किया है, मुझे पता है कि फ्यूचर में पक्का पक्का लॉस होएगा ही, तो आज ही मार दूँ प्रोविजन? नहीं मारोगे। क्यों? क्योंकि आज वो डेफिनेशन नहीं मीट करेगा प्रोविजन का। ऐसा क्यों? बिकॉज आज कोई पास्ट इवेंट तो हुआ नहीं है जिसकी वजह से आप ये लॉस बुक करोगे, और ये धंधा अवॉइडेबल भी होता है धंधा बंद करके, ठीक है। तो ये दो तीन रीजन है जिसकी वजह से आज इसका प्रोविजन नहीं बनेगा। <coughs> क्लियर है वाला पार्ट? ये था आपका फ्यूचर ऑपरेटिंग लॉसेस। इसी के साथ आपका प्रोविजन वाला पूरा पार्ट खत्म हो जाता है। अगर आप चार्ट में देखोगे तो ये वाला पार्ट पूरा खत्म। अब कंटिंजेंट लायबिलिटी और यहाँ आने के पहले मैं ये तीन पॉइंट रिवाइज कराऊँगा, वो है रीइंबर्समेंट, ओनर्स और रिस्ट्रक्चरिंग, ठीक है। अब what is the meaning of reimbursement? अगर आपको याद रहेगा इसका मतलब आपका आर्टिकलशिप, सीए का आर्टिकल, खर्चा तुम करो फिर हम आपको रीइंबर्स कर देंगे। तो जब खर्चा बुक करते हो तो एंट्री क्या मानोगे? एक्सपेंस टू प्रोविजन, अगर पेमेंट करना बाकी है तो। और अगर इसका रीइंबर्समेंट प्रॉमिस हुआ है तो आज ही इसका असेट और इनकम बुक कर लो, reimbursement asset to reimbursement income. अब कुछ बातें, ये रीइंबर्समेंट असेट इनकम तब बुक करने का जब वो वर्चुअली सर्टन हो, वर्चुअली सर्टन नहीं है तो उसे डिस्क्लोज कर सकते हो आप इसको। उसके अलावा पीएनएल में आपने एक्सपेंस भी दिखाया, रीइंबर्समेंट की इनकम भी दिखाई, नेट ऑफ कर दोगे चल जाएगा। बैलेंस शीट में आपने प्रोविजन भी दिखाया और रीइंबर्समेंट की इनकम भी दिखाई, नेट ऑफ नहीं चलेगा, ध्यान रखना। उसके अलावा आपके रीइंबर्समेंट का अमाउंट आपके प्रोविजन के अमाउंट से एक्सीड नहीं कर सकता। अगर ज्यादा प्रॉमिस किया भी है तो भी आप मैक्सिमम उतना ही रिकॉर्ड करोगे जितना आपने प्रोविजन रिकॉर्ड किया है, बाकी आप डिस्क्लोज कर सकते हो एक्स्ट्रा। आगे onerous contract, what is the meaning of onerous contract? Loss making contract, एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जहाँ एंटर तो कर चुके हैं, अब निकल नहीं सकते, तो आपका unavoidable cost is going to exceed your revenue, है ना। जितना खर्चा लगेगा उससे कम आप रेवेन्यू कमाने वाले हो, है ना। तो या तो आप एक कॉन्ट्रैक्ट फुलफिल करोगे तो लॉस होएगा, या फिर कभी-कभी होता है कि निकलना तो पेनल्टी भरनी पड़ेगी, तो या तो लॉस या फिर पेनल्टी, विच एवर इज लोअर, उतने अमाउंट का बनाओगे प्रोविजन। अब इसमें एक अमेंडमेंट का क्लैरिफिकेशन भी था कि जब आप कॉस्ट निकालोगे कि सपोज मेरा इसमें अनअवॉइडेबल कॉस्ट कितना है, तो उसमें जो भी आप असेट वगैरह यूज कर रहे हो उसका डेप्रीसिएशन, इंपेयरमेंट लॉस, वो सब भी कंसिडर कर लेना भाई, ठीक है, ध्यान रखना। उसके आगे next point is restructuring. What is the meaning of restructuring? It is a program that materially changes the scope of business. जैसे पहले मैं सिर्फ सीए को पढ़ा रहा था, अब मैं बाकी बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, सीएफए, सीएस, एसीसीए वगैरह। स्कोप ऑफ बिजनेस चेंज किया। या फिर the manner in which business is conducted. पहले मैं ऑफलाइन टीचिंग कर रहा था, अब मैं ऑनलाइन टीचिंग कर रहा हूँ, तो इसको बोलते हैं रिस्ट्रक्चरिंग करना। तो रिस्ट्रक्चरिंग का क्या मैं प्रोविजन बनाऊंगा, क्या बनाएंगे? Only when there is a constructive obligation. ये कब अराइज होता है? जब आपने एक तो इस रिस्ट्रक्चरिंग का प्लान रेडी कर लिया है और या तो इसको इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया है या फिर इसको अनाउंस कर दिया है। क्यों? क्योंकि इनमें से कुछ भी किया तो इसकी वजह से होएगा क्रिएट वैलिड एक्सपेक्टेशन और उसकी वजह से होएगा कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन अराइज। अच्छा, जब रिस्ट्रक्चरिंग का प्रोविजन बनाओगे तो दो चीज होती है इसके अंदर इन्वॉल्व। देख लो यहाँ सबसे पहले एग्जांपल ले लो, अगर मैं ऑफलाइन टीचिंग से ऑनलाइन टीचिंग में जा रहा हूँ तो दो चीजें इधर, एक तो ऑफलाइन धंधा बंद कर रहा हूँ तो इसमें एम्प्लॉयज को निकालूंगा, जो लीज एग्रीमेंट है वो कैंसिल ऑफ करूंगा और बाकी रेलिवेंट खर्चे, ये खर्चे का प्रोविजन बनेगा। लेकिन जब मैं इस बिजनेस से ऑनलाइन में जाऊंगा तो इस बिजनेस को करने के लिए भी कुछ खर्चा करना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी खरीदूंगा नया, ट्रेनिंग दूंगा एम्प्लॉयज को, रिलोकेट करूंगा एम्प्लॉयज को, ये जो खर्चा है इसका प्रोविजन आप नहीं बनाओगे because these expense relate to future conduct of business. तो दो पार्ट में बांट देना, एक धंधा बंद करने का खर्चा, इसका प्रोविजन बनेगा, और एक ध-, नया धंधा कंटिन्यू करने का खर्चा, उसका प्रोविजन नहीं बनेगा, ध्यान रखना, ठीक है। ये था आपका रीस्ट्रक्चरिंग। उसके बाद ये हो गया आपका तीन पॉइंट्स। फिर अपन आएंगे घूम फिर के ऑन कंटिंजेंट लायबिलिटी। दो ही पॉइंट है, डेफिनेशन और इसका ट्रीटमेंट। तो डेफिनेशन कितना है कंटिंजेंट लायबिलिटी के? तीन डेफिनेशन अगर आपको याद रहे तो। इसका डेफिनेशन अपन बनाते ही प्रोविजन के डेफिनेशन से। कैसे? प्रोविजन में होता है प्रेजेंट ऑब्लिगेशन, कंटिंजेंट में क्या बोलता है? अगर प्रेजेंट के बदले पॉसिबल ऑब्लिगेशन है, बात खत्म, कंटिंजेंट लायबिलिटी। सेकंड, अगर ऑब्लिगेशन प्रेजेंट है, पास्ट इवेंट भी है, but outflow is not probable, बात खत्म, कंटिंजेंट लायबिलिटी। अच्छा, ऑब्लिगेशन भी प्रेजेंट है, पास्ट इवेंट भी है, आउटफ्लो भी प्रोबेबल है, बट अमाउंट एस्टिमेट नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि अमाउंट एस्टिमेट नहीं कर पा रहे हो तो रिकॉर्ड तो कर पाओगे नहीं, तो बात खत्म, कंटिंजेंट लायबिलिटी। अगर कंटिंजेंट लायबिलिटी है तो मैं क्या करूंगा? है तो उसको डिस्क्लोज कर देना। हाँ, अगर कंटिंजेंट लायबिलिटी अराइज होने की पॉसिबिलिटी रिमोट है, रिमोट मतलब बहुत ही कम, लेस देन 5% चांस है, तो उसको डिस्क्लोज करने का जरूरत भी नहीं है। उसके अलावा अगर कोई जॉइंट लोन लिया है जिसमें कुछ हिस्सा लोन का आपका है, कुछ हिस्सा लोन का सामने वाले पार्टी का है, तो इसमें बाय डिफॉल्ट आप एक दूसरे गारंटर बन जाते हो, बराबर। तो जितना खुद का हिस्सा है उतना आपके लिए लायबिलिटी होगा, जो सामने वाले का हिस्सा है वो आपके लिए होगा कंटिंजेंट लायबिलिटी, ध्यान रखना। उसके अलावा कंटिंजेंट लायबिलिटी को भी एवरी ईयर एंड पे क्या करने का, रिव्यू करने का। <coughs> फिर आते हैं कंटिंजेंट असेट के ऊपर। यहां आपको पैसा देना नहीं, आपको पैसा मिलने वाला है, ठीक है।
तो contingent asset is a possible asset, सबसे पहली बात, जिसका कंफर्मेशन होएगा फ्यूचर में कि पैसा आएगा कि नहीं आएगा। अब अगर इसका इनफ्लो वर्चुअली सर्टन है, मतलब मैंने केस किया, मैं केस जीत भी गया, मेरे को प-, गौ-, उसने बोल भी दिया कोर्ट ने, जज ने, कि इसको aakash kandoi को 1 करोड़ रुपया मिलेगा, बस पैसा क्रेडिट होना बाकी है मेरे अकाउंट में, तो उसको बोलते हैं इनफ्लो इज वर्चुअली सर्टन। अगर इतना ही सर्टन है भाई, तब तो वो कंटिजेंट रहा ही नहीं, तब तो वो सिर्फ असेट रहेगा, और असेट को अपन रिकॉर्ड करते हैं। ध्यान रखना, ये मत बोलना कि I am recording the contingent asset, नहीं, जब वो वर्चुअली सर्टन है तब वो कंटिजेंट रहा ही नहीं, वो तो असेट बन चुका है, तो उसको आप तो रिकॉर्ड कर सकते हो। अच्छा, if the inflow is probable but not virtually certain, मतलब 50 से 95% चांस है, तो फिर क्या करोगे, आप डिस्क्लोज कर सकते हो। और इनफ्लो प्रोबेबल नहीं है तो मतलब लेस देन 51 चांस आपके जीतने का, तो आप ना ही रिकॉर्ड कर सकते हो ना ही डिस्क्लोज कर सकते हो, ठीक है। इसी के साथ आपके सारे कंसेप्ट Ind as 37 के हो जाते हैं, गो गोवा गॉन। अब जो भी थोड़े बहुत ठीक ठाक क्वेश्चन है वो अपन डिस्कस कर लेते हैं, बिकॉज इसमें मैक्सिमम डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो वो आप सारे देखोगे तो आपको समझ जाएगा। जो काम के क्वेश्चन है वो मैं डिस्कस कर लेता हूँ इधर, ठीक है। सबसे पहले एक अच्छा क्वेश्चन जो है वो इलस्ट्रेशन नंबर 15 है, ठीक है। इसमें क्या बोलते हैं, मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूँ। मेरे को नोटिस भेजा गवर्नमेंट, अ, इसने आईटी अथॉरिटी ने 1 सीआर का, ठीक है। अब मैं उसको कंटेस्ट कर देता हूँ कि मुझे लगता है मुझे नहीं भरना पड़ेगा, तो मैंने कंटेस्ट किया इसके अगेंस्ट फाइल किया अथॉरिटी के अंदर, लेकिन मैं खुद कॉन्फिडेंट नहीं हूँ कि मैं केस जीतूंगा, तो मतलब मेरे हारने के चांस मोर देन 50% है, तो यहाँ आपको प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा। हाँ, अगर हारने के चांस लेस देन 50% होते तो आप कंटिजेंट लायबिलिटी बुक करते, तो इसलिए मैंने प्रोविजन बुक किया। बाकी क्वेश्चन पढ़ लेना। उसके बाद और क्या था इसके अंदर, एक इलस्ट्रेशन था, इलस्ट्रेशन नंबर 18। यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ मैं एक धंधा डिसकंटिन्यू करने का सोच रहा हूँ। याद है रिस्ट्रक्चरिंग वाला, ऑफलाइन टीचिंग बंद, ऑनलाइन टीचिंग शुरू। तो जो धंधा बंद कर रहा हूँ ना, उसको लेकर मुझे खर्चे करने हैं। एक तो पुराने इंप्लॉयज को मैं निकालूंगा, ये प्रोविजन का पार्ट बनेगा। हाँ, कुछ इंप्लॉयज को मैं रीलोकेट करूंगा नए बिजनेस में, ये प्रोविजन का पार्ट नहीं बनेगा। और जो मैं लीज पे ले रखी थी मैंने जो जमीन पहले, उसको मैं कैंसिल करके कुछ पेमेंट करूंगा, ये आपके प्रोविजन का पार्ट बनेगा। तो प्रोविजन का पार्ट बनेगा दो आइटम, एक टर्मिनेशन पेमेंट और एक जो लीज कैंसिल करोगे वो, पहली चीज। सेकंड चीज, इसमें इंडेक्स 10 का भी रेफरेंस है। क्या रेफरेंस है सर? आपको लगा था कि आपको इंकर करना पड़ेगा 540, बट जिस दिन आपका एफएस अप्रूव हो रहा है उस दिन तक आपको मालूम पड़ेगा कि आपको 520 इंकर करना पड़ेगा। तो क्योंकि इसकी कंडीशन एग्जिस्ट कर रही थी और ये डेटा भी आपको बीओडी के अप्रूवल के दिन तक आ चुका है, तो आप इसको एडजस्टिंग मान के 520 वाली वैल्यू कंसिडर करोगे। ध्यान रखना, तो पढ़ोगे तो समझ जाएगा, सिंपल है ये। उसके बाद, अम, और कोई ढंग का question, question number 1 of MTP RTP is a good question. सुन लो क्या बोलता है। मैं क्यूए कंपनी हूँ, ठीक है, मैंने कुछ माल डिलीवर किया कस्टमर को, कस्टमर को पसंद नहीं आया, फॉल्टी लगा, तो कस्टमर ने मेरे ऊपर केस किया। मेरे को बाद में मालूम पड़ा गलती मेरी नहीं थी, गलती मेरे सप्लायर की थी, तो मैंने सप्लायर पे केस कर दिया, बराबर। कस्टमर ने मेरे पे केस किया, मैंने सप्लायर पे केस किया, मैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ। एक तरफ मुझे कंपेंसेशन देना है, एक तरफ मुझे कंपेंसेशन मिलेगा, बट एक केस कर रहा हूँ, रीएम्बर्समेंट नहीं है भाई ये, ये मैं केस कर रहा हूँ किसी के ऊपर, बराबर। तो अगर कस्टमर के जीतने के चांस ज्यादा है, मेरे हारने के चांस ज्यादा है इस केस में, तो मैं इसका प्रोविजन बनाऊंगा, बराबर। और अगर मुझे लगता है कि ये पैसा मुझे आएगा, अगर प्रोबेबल है तो कंटिजेंट असेट होगा, अगर वर्चुअली सर्टन है तो फिर वो असेट बन जाएगा। अब देखते हैं क्या बोलता है। बोलता है ये जो भी केस चला इसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस हाई है, मतलब मुझे भरना पड़ेगा तो मुझे भरना पड़ेगा तो प्रोविजन बनाऊंगा। यहां से जो मुझे मिलने वाला है, ये नहीं बोला वर्चुअली सर्टन है, ये बोला प्रोबेबिलिटी हाई है, तो आप इसका सिर्फ कंटिजेंट असेट बुक करना, जिस दिन पक्का पैसा मिल जाएगा उस दिन आप, अ, असेट बुक कर देना उसको। उसके अलावा एक और चीज बोली है, इसमें आपको डेटा दिया हुआ है फर्स्ट अक्टूबर का इतना था, ईयर एंड तक रिवाइज हुआ आपका एस्टिमेट कि कितना प्रोविजन बनेगा 5.2 का। अब आपको और डेटा दिया हुआ है कि फिफ्टींथ मई तक चेंज हुआ एस्टिमेट और फर्स्ट जून पे भी चेंज हुआ एस्टिमेट, लेकिन ये फिफ्टीन जून और फर्स्ट जून को जो फिफ्टींथ मई और फर्स्ट जून को जो हुआ वो कंसिडर करना ही मत, क्योंकि बीओडी का अप्रूवल डेट ट्वेंटी सिक्स अप्रैल तक ही है, बराबर। तो फिफ्टींथ मई और फर्स्ट जून का जो काम हुआ है ये मत बोलना नॉन एडजस्टिंग है, बोलना ये events after the reporting period हुआ ही नहीं, क्योंकि ये अप्रूवल के डेट के बाद हुआ है जो भी हुआ है। तो आप सिर्फ थर्टी फर्स्ट मार्च तो जो डेटा है उसी को कंसिडर करोगे, ध्यान रखना। ये वो है 5.2 जिसका मैं प्रोविजन बनाऊंगा, तो आपको एमसीक्यू भी खेला आपके साथ, तो बोलता था 5.2 का प्रोविजन बनेगा। उसके अलावा जो मुझे पैसा सप्लायर से मिलने वाला है, जो मैंने किसी के पे केस किया है, वो मेरे लिए कंटिजेंट असेट है, उसको मैं सिर्फ डिस्क्लोज करूंगा, तो बोला हुआ it may be disclose, contingent asset है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन था। उसके बाद एक शानदार क्वेश्चन था, वो था मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 6, वारंटी वाला। हुआ क्या है, 6 महीने की वारंटी देता हूं मैं, ठीक है, ग्रॉस मार्जिन दिया 40% ऑफ सेल्स। अब मैंने वारंटी जो बनाई है वो 1% ऑफ ग्रॉस मार्जिन बनाई है, ठीक है, लेकिन जब मैं कस्टमर को रीपे करता हूँ वारंटी में तो मैं 1% ऑफ सेल्स रीपे करता हूँ, मैं ग्रॉस मार्जिन जितना रीपे नहीं करता, मैं सेल्स जितना रीपे करता हूँ। तो आइडियली जो आपकी वारंटी बननी चाहिए थी वो किस पर बननी चाहिए थी, वो सेल्स पे बननी चाहिए थी। तो पहले आपको सेल्स निकालनी पड़ेगी क्रॉस मल्टीप्लाई करके कि वारंटी बनाई 30,000 है, वो है 1% ऑफ मार्जिन, तो इससे आपको मार्जिन मिलेगा, बराबर। अब एक बार मार्जिन मिल गया, ग्रॉस मार्जिन मिल गया, तो gross margin of 40% of sales, इससे आपको सेल्स मिलेगा। अब क्योंकि वारंटी जो 6 महीने की थी, तो जो सेल आपने पहले 6 महीने में किया रहेगा उसका वारंटी लैप्स हो गया रहेगा, उस पर कोई वारंटी नहीं बनेगा। जो सेल आपने आखिरी 6 महीने में किया उसका ही वारंटी ईयर एंड पे आउटस्टैंडिंग होगा, उसी पे आप बनाओगे वारंटी। तो इतना वारंटी बनना चाहिए, इतना ऑलरेडी क्रिएटेड था बुक्स के अंदर, तो बैलेंस का आप बनाओगे वारंटी प्रोविजन, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा एक केस 2 भी दिया हुआ है, what if, what if, what if the warranty period had been 2 years instead of 6 months. अगर 2 साल की होती वारंटी पीरियड तो फिर जो करंट ईयर में कितना वारंटी बनेगा, जितना सेल्स किया पूरे के पूरे के ऊपर वारंटी बन जाएगा। दैट्स इट, इतना आपको ध्यान रखना है। I hope this is clear to everyone, बराबर, ठीक है। उसके बाद एक और क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 7, ये आप खुद पढ़ सकते हो, बट मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ उस क्वेश्चन में क्या था। ये ओनरस कॉन्ट्रैक्ट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ओनरस कॉन्ट्रैक्ट में क्या चाहिए होता है, एक तो चाहिए होता है अपने को अनअवॉइडेबल कॉस्ट, इसमें अपन सिर्फ डायरेक्ट कॉस्ट लेते हैं, और एक चाहिए होता है मुझे revenue. Revenue was 190। Unavoidable cost में उन्होंने बताया हुआ है कि हमने जो जनरल ओवरहेड्स है वो कंसिडर नहीं किया, वो सही किया इन्होंने, और जो डायरेक्ट खर्चे वही कंसिडर किया, ये भी सही किया इन्होंने। तो आइडियली पूछता जो कंपनी ने किया गलत किया सही किया, तो one of the rare case है जहाँ कंपनी ने जो किया पूरा पूरा सही किया है। तो आपको बस बताना है कि इसमें है ना ओनर्स कॉन्ट्रैक्ट की बात चल रही थी, तो ओनर्स कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा ऐसा होता है, और बता देना कंपनी ने ये नहीं कंसिडर किया, कंसिडर किया, जो किया वो सही किया है, बस ऐसा ज्ञान देकर आ जाना। इसी के साथ आपका रिवीजन भी हो जाता है खत्म ऑफ Ind AS 37। बट रिवीजन तो अपन ने किया, बट येस ये तो आपको भी खुद एक बार तो रिवाइज करना ही पड़ेगा अलॉन्ग विद द क्वेश्चंस। तो वो एक बार आप कर लोगे तो एकदम के एकदम पक्के हो जाओगे, ठीक है। On that note we can wrap up the session. Thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye.